Drishti IAS के audio article प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल The Hindu में प्रकाशित लेख the A to Z of e waste management के सारांश पर आधारित है। इसमें team Drishti के इनपुट भी शामिल हैं। यह audio article सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के पर्यावरण खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। ई कचरे की बढ़ती समस्या। हाल ही में गैर सरकारी व्यापार संघ ASSOCHAM और NEC के साझा अध्ययन में पता चला है कि ई कचरा पैदा करने के मामले में भारत दुनिया भर में पाँचवें पायदान पर है। अध्ययन के मुताबिक भारतीय राज्यों में महाराष्ट्र सबसे ज्यादा कचरा पैदा करने वाला राज्य है, जबकि तमिलनाडु दूसरे, उत्तर प्रदेश तीसरे और पश्चिम बंगाल चौथे पायदान पर है। एक ऐसे समय में जब भारत सरकार स्वच्छ भारत अभियान और स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट जैसी पहल को ज्यादा तरजीह दे रही है, तभी कचरा और प्लास्टिक कचरा जैसी समस्याएँ एक बड़ी चुनौती के रूप में सामने आ रही हैं। लिहाजा ई कचरा और प्लास्टिक कचरा की समस्या चर्चा में बनी हुई है। आज इस लेख के जरिए हम ASSOCHAM के अध्ययन के तथ्यों को जानेंगे। हम जानेंगे कि ई कचरे और प्लास्टिक कचरे हमारी जिंदगी पर क्या असर डाल रहे हैं। हम कचरे के निपटान के लिए सरकार द्वारा बनाए गए नियमों की भी चर्चा करेंगे और जानेंगे कि माइक्रो फैक्ट्री क्या है। साथ ही कचरे की समस्या का समाधान ढूँढने की कोशिश भी करेंगे। तो आइए सबसे पहले ASSOCHAM के अध्ययन की मुख्य बातों पर एक नजर डालते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि जब इलेक्ट्रिकल या electronic सामान पुराने हो जाते हैं या टूट फूट जाते हैं और उसके बाद फेंक दिए जाते हैं तो ऐसे कचरे electronic कचरे या e-waste कहलाते हैं। गौरतलब है कि मौजूदा वक्त में भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा फोन बाजार होने के साथ डिजिटल India के सपने को साकार करने की राह पर है। लिहाजा देश में जैसे जैसे डिजिटाइजेशन बढ़ रहा है, उसी अनुपात में ई कचरा भी जमा हो रहा है। जहाँ संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार 2014 में भारत से 17 लाख टन electronic और इलेक्ट्रिकल उपकरण कचरे के रूप में निकले, वहीं ASSOCHAM के मुताबिक मौजूदा वक्त में भारत लगभग 20 लाख टन ई कचरा हर साल पैदा कर रहा है। रिपोर्ट में इस बात का अनुमान लगाया गया है कि 2018 के अंत तक भारत में 30 लाख टन तक ई कचरा पैदा होने लगेगा। रिपोर्ट में अमेरिका द्वारा सबसे ज्यादा बहत्तर लाख टन ई कचरा हर साल पैदा करने की बात कही गई है। वहीं चीन द्वारा इकसठ लाख टन ई कचरा हर साल पैदा करने का अनुमान लगाया गया है। अगर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बात करें तो 2016 में 44 मिलियन टन के मुकाबले 2021 तक लगभग बावन मिलियन टन ई कचरे के पैदा होने का अनुमान लगाया गया है। दरअसल ई कचरे के पैदा होने की तुलना में उसके रिसाइकिल की समस्या ज्यादा बड़ी है। भारत में जहाँ हर साल 20 लाख टन ई कचरा पैदा होने का अनुमान लगाया गया है, वहीं महज चार लाख अड़तीस हजार टन के रिसाइकिल होने की बात कही गई है। इसी तरह दुनिया भर में लगभग 70 लाख टन ई कचरा ही रिसाइकिल हो पाता है।
जहाँ तक भारत का सवाल है तो कई राज्यों में ई कचरे को रिसाइकिल करने की इकाइयाँ स्थापित की गई हैं। कर्नाटक में सबसे ज़्यादा संतावन, महाराष्ट्र में बत्तीस, उत्तर प्रदेश में बाईस, हरियाणा में सोलह और तमिलनाडु में चौदह इकाइयाँ स्थापित की गई हैं। लेकिन अभी तक हालात बेहतर नहीं हो सके हैं। अध्ययन में यह भी कहा गया है कि 2016 में दुनिया भर में पैदा हुए कचरे का मूल्य इकसठ बिलियन डॉलर है, जो कि कई देशों की जीडीपी से भी ज़्यादा है। ज़ाहिर है कचरे को इकट्ठा करने और रिसाइकिल करने में आने वाली समस्या से अर्थव्यवस्था को बहुत बड़ी हानि होती है। आइए अभी कचरे के प्रभावों की चर्चा करते हैं। दरअसल ई कचरे में शामिल विषैले तत्व तथा उनके निस्तारण के असुरक्षित तौर तरीकों से मानव स्वास्थ्य पर काफ़ी असर पड़ता है और तरह तरह की बीमारियाँ होती हैं। ऐसा माना जाता है कि एक कंप्यूटर के निर्माण में इक्यावन प्रकार के ऐसे संघटक होते हैं जिन्हें जहरीला माना जाता है। ये पर्यावरण तथा मानव स्वास्थ्य के लिए बेहद खतरनाक होते हैं। electronic सामानों को बनाने में काम आने वाली सामग्रियों में ज़्यादातर cadmium, nickel, chromium, antimony, arsenic और पारे का इस्तेमाल किया जाता है। ये तत्व जलाए जाने पर सीधे वातावरण में घुलते हैं, जिससे पर्यावरण और स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है। बच्चों के आधुनिक खिलौनों में जो बैटरी इस्तेमाल होती है, वह घातक रसायनों के सम्मिश्रण से तैयार होती है और तोड़ने पर पर्यावरण को बुरी तरह प्रदूषित करती है। दूसरी तरफ़ जब ई कचरे को रिसाइकिल किया जाता है तो इसके घटक तत्व बाहर निकलते हैं और काम में लगे लोगों को बुरी तरह प्रभावित करते हैं। दरअसल ई कचरे में से तांबा, सीसा, चांदी तथा सोने जैसी कीमती धातुएँ भी निकलती हैं और इन्हें निकालने का काम समाज के निचले तबके के लोग करते हैं। ये लोग इससे उत्पन्न होने वाले विषैले तत्वों से पूरी तरह अनजान होते हैं। सीसे की चपेट में आकर दुनिया भर में लाखों लोग प्रतिवर्ष जान से हाथ धो बैठते हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक ई कचरे के निस्तारण की प्रक्रिया में इसे तोड़ने के काम में खतरा अपेक्षाकृत कम है, लेकिन जब इसे पुनः चक्रित किया जाता है तो जलाने और एसिड आदि का उपयोग होने के कारण खतरा कई गुना बढ़ जाता है। इसे जलाने के दौरान जहरीला धुआँ निकलता है और यह काफ़ी नुकसानदेह होता है। यह विषैला धुआँ सूक्ष्म पार्टिकुलेट मैटर को बढ़ाता है, जो लंग्स और हार्ट को नुकसान पहुंचाते हैं। मौजूदा वक्त में लैंडफिल डंपिंग के माध्यम से भी कचरे का निपटान किया जाता है। इससे भूजल में विषाक्त रसायन जाने का खतरा बढ़ गया है। ज़ाहिर है इन जहरीले रसायनों का हमारे फ़ूड चेन में शामिल हो जाने का खतरा बहुत बड़ा है। आइए अब प्लास्टिक कचरे की समस्या पर बात करें। दरअसल बढ़ते समय के साथ भारत में प्लास्टिक कचरे की समस्या बढ़ती जा रही है। जहाँ एक तरफ़ इससे प्रदूषण की समस्या में इजाफा हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ़ हर साल लाखों लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ रही है।
देश भर में प्रतिवर्ष लगभग बासठ मिलियन टन कचरा पैदा होता है, जिसमें से पाँच दशमलव छह मिलियन टन प्लास्टिक कचरा, शून्य दशमलव एक सात मिलियन टन जैव चिकित्सा अपशिष्ट, सात दशमलव नौ शून्य मिलियन टन खतरनाक अपशिष्ट और 20 लाख टन ई कचरा है। भारतीय शहरों में प्रति व्यक्ति 200 ग्राम से लेकर 600 ग्राम तक कचरा प्रतिदिन उत्पन्न होता है। यहाँ पर गौर करने वाली बात है कि बासठ मिलियन टन में से 43 मिलियन टन कचरा ही एकत्र किया जाता है, जिसमें से महज 11.9 मिलियन टन कचरा ही रिसाइकिल हो पाता है और बाकी कचरे को लैंडफिल साइट में डाल दिया जाता है। ऐसे इतर नगर निगम कचरे का केवल 75 से 80 फ़ीसदी कचरा ही एकत्र किया जाता है और इस कचरे का केवल 22 से 28 फ़ीसदी ही रिसाइकल हो पाता है। ऐसा अनुमान है कि पैदा होने वाले कचरे की मात्रा मौजूदा बासठ मिलियन टन से बढ़कर वर्ष 2030 तक लगभग एक सौ पैंसठ मिलियन टन तक पहुँच जाएगी। जैसा कि हमने आपको बताया कि कचरा शोधन की दर बेहद कम है, लिहाजा इसकी वजह को भी हमें जानना चाहिए। दरअसल छोटे और बड़े दोनों तरह के शहरों में कचरे को रिसाइकिल करने वाली सुविधाओं का बड़ा अभाव है। जहाँ शहरों में ठोस कचरे की मात्रा पिछले पाँच वर्षों में तीन गुना बढ़ गई है, वहीं अभी भी महज तीस फ़ीसदी कचरे का ही शोधन हो पा रहा है। देश भर में 145 वेस्ट टू कंपोस्ट प्लांट्स काम कर रहे हैं, जिनसे हर साल 13 लाख टन खाद बनाए जाते हैं। दूसरी तरफ़, भारत सरकार देश भर में छप्पन वेस्ट टू एनर्जी प्लांट्स बना रही है, जिससे 415 मेगावाट बिजली बनाने की योजना है। ये दोनों ही प्रयास बेहद अच्छे हैं, लेकिन कचरा उत्पादन के अनुपात में प्लांट्स की संख्या बेहद कम है। साथ ही प्लांट्स को स्थापित करने की रफ्तार भी बहुत धीमी है। ज़ाहिर है, देश के अधिकांश शहरों में बढ़ते कचरे के शोधन की पर्याप्त सुविधाएँ मौजूद नहीं हैं। आइए अब कचरे के निपटान के लिए किए जा रहे प्रयासों की चर्चा करते हैं। दरअसल देश में कचरा प्रबंधन एक बड़ी समस्या है, लिहाजा सरकार इसके लिए कई तरह की कोशिशें कर रही है। वर्ष 2000 में municipal solid waste management and handling rules प्रभाव में आया। इसके तहत शहरी कचरों को एकत्र करने, उसके स्टोरेज, परिवहन, शोधन इत्यादि के नियम बनाए गए। फिर वर्ष 2011 में plastic waste management and handling rules प्रभाव में आया, जिसने recycled plastics manufacture and uses rules 1999 का स्थान लिया। इसके तहत प्लास्टिक में पैक्ड सामानों, मसलन गुटखा, पान मसाला वगैरह पर बैन लगाने की बात कही गई थी। इसी के तहत रिसाइकल्ड प्लास्टिक्स में भोजन को पैक कर बेचने पर भी बैन लगाया गया। साथ ही कचरा प्रबंधन के कई नियम लागू किए गए। 2011 में e waste management and handling rules भी लाया गया, जिसमें कई प्रकार के इलेक्ट्रिकल या electronic सामानों को शामिल किया गया। इस नियम की जगह एक नया ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स 2016 लाया गया।
जिसमें सीएफएल और मरकरी वाले लैंप को मुख्य रूप से शामिल किया गया। इसमें electronic सामानों के उत्पादनकर्ताओं को एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी ईपीआर के तहत लाया गया। इसके अंतर्गत उत्पादनकर्ताओं को निर्देश दिया गया कि वे ई कचरा को एकत्र करेंगे और उपभोक्ताओं के पुराने electronic सामानों के बदले नए सामान देने का इंतज़ाम करेंगे। 2016 में ही प्लास्टिक कचरा प्रबंधन नियम, बायोमेडिकल कचरा प्रबंधन नियम, निर्माण और विध्वंस कचरा प्रबंधन नियम, खतरनाक और अन्य कचरा प्रबंधन और सीमा पार परिवहन नियम और ठोस कचरा प्रबंधन नियम भी लाया गया। गौरतलब है कि e-waste मैनेजमेंट रूल्स 2016 को मार्च 2018 में संशोधित भी किया गया है, जिसके तहत इसके प्रावधानों को और कठोर बनाया गया है। इसमें उत्पादों की औसत आयु केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा निर्धारित करने, ई कचरा को एकत्र करने के लक्ष्यों को निर्धारित करने जैसे प्रावधानों को शामिल किया गया। अगर हालिया प्रयासों की बात करें तो महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश की सरकार ने प्लास्टिक पर बैन को मंजूरी दे दी है। ऐसा माना जा रहा है कि सरकार का यह फैसला भविष्य में प्लास्टिक पर पूरी तरह रोक लगाने और उसके विकल्प को ढूँढने का आधार तैयार करेगा। इसके अलावा कचरे को रिसाइकल करने के लिए देश भर में कई प्लांट्स स्थापित किए गए हैं। इन प्लांट्स से खाद और बिजली उत्पादन की योजना है, लेकिन चिंता की बात है कि ये प्लांट्स कचरा उत्पादन के लिहाज से बेहद कम हैं। जहाँ तक ई कचरा का सवाल है तो इसके लिए कुछ ठोस उपाय अभी तक नहीं किए जा सके हैं। एक और जहाँ संगठित क्षेत्रों के बजाय असंगठित क्षेत्रों को पुराने electronic सामान बेचने पर अभी तक अंकुश नहीं लग सका है, वहीं दूसरी तरफ़ ई कचरे को रिसाइकल करने के लिए कोई खास तरीका अब तक ईजाद नहीं किया जा सका है। इसके लिए ऑस्ट्रेलिया में ई कचरा निपटान के लिए बनी दुनिया की पहली माइक्रो फैक्ट्री की तर्ज पर हमें भी कुछ करने की ज़रूरत है। अब सवाल है कि यह माइक्रो फैक्ट्री क्या है? हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में भारतीय मूल की वैज्ञानिक वीना सहजवाला ने दुनिया की पहली ऐसी माइक्रो फैक्ट्री बनाई जो स्मार्टफ़ोन, लैपटॉप इत्यादि के ई कचरे को रिसाइकल कर कीमती सामानों में तब्दील कर सकती है। दरअसल माइक्रो फैक्ट्री एक या कई छोटी छोटी मशीनों और उपकरणों की एक चेन होती है जो पेटेंट युक्त तकनीकों के द्वारा पुराने उत्पादों को नए और उपयोग में लाए जा सकने वाले सामानों में बदल देती है। माइक्रो फैक्ट्री कचरे को रिसाइकल करने के लिए बहुत सारे छोटे मॉड्यूल्स का उपयोग करती है, जो एक छोटी सी जगह में आसानी से फिट हो जाते हैं। सबसे पहले बेकार सामानों को विघटित करने के लिए मॉड्यूल में रखा जाता है। इसके बाद विशेष रोबोट के ज़रिए उपकरण के उपयोगी हिस्सों की पहचान की जाती है। अगले चरण में एक छोटी फर्नेस या भट्टी की मदद से नियंत्रित तापमान प्रक्रिया द्वारा उपकरण के हिस्सों को कीमती सामानों में बदल दिया जाता है।
अब सवाल है कि कचरे के मसले पर सरकार और आमजन की कोशिश क्या होनी चाहिए। दरअसल सरकारी स्तर के साथ साथ निजी तौर पर भी कचरा प्रबंधन की समस्या को अब तक गंभीरता से नहीं लिया गया है। विकासशील देशों में कचरा एक बड़ी समस्या है। जैसे जैसे विकास की गति तेज हो रही है, लोगों का जीवन स्तर बढ़ रहा है, लिहाजा कूड़ा कचरा भी बढ़ रहा है। सच तो यह है कि भारत में कचरा प्रबंधन शहरी जीवन के लिए एक विशाल और विकराल चुनौती है। वायु प्रदूषण जैसी समस्या से हर तबके के लोग प्रभावित होते हैं, जबकि कचरे जैसी समस्या से ज्यादातर निचले तबके के लोग दो चार होते हैं। गौर करना होगा कि electronic सामानों को उपयोग करने की सुविधा ज्यादातर धनी लोगों को मिलती है, लेकिन जब बात इसके रख रखाव की आती है तो इसके लिए हाशिए पर जा चुके लोगों को इन जानलेवा कचरों से होकर गुजरना पड़ता है। जाहिर है हमें इन तबकों की भी फिक्र करने की जरूरत है, ताकि जीने के संवैधानिक हक को अमली जामा पहनाया जा सके। गौर करने वाली बात है कि अपनी महत्वाकांक्षी योजना स्वच्छ भारत अभियान के तहत केंद्र सरकार अब तक अरबों रुपए खर्च कर चुकी है। वित्तीय वर्ष 2017-18 के बजट में जहां 19,248 करोड़ रुपए का प्रावधान था, वहीं 2018-19 में 16,948 करोड़ रुपए का बजट सरकार लाई है। लेकिन चिंता की बात है कि नतीजा अब तक सिफर ही रहा है। बीते दिनों दिल्ली में कचरे के टीले के कारण दो व्यक्ति की मौत और हाल ही में दिल्ली के उपराज्यपाल पर सुप्रीम कोर्ट की तल्ख टिप्पणी से समझा जा सकता है कि स्थिति कितनी खराब है। दूसरी तरफ ई कचरे से उत्पन्न होने वाले खतरों से परिचित होने के बावजूद अब तक इसे रोकने के लिए देश में जागरूकता का बड़ा अभाव है। दरअसल हमारी सरकारें अपनी प्राथमिकता तय नहीं कर पा रही हैं। एक ओर हम देश में उत्सर्जित ई कचरे से ही नहीं निपट पा रहे हैं, तो दूसरी तरफ विकसित देश भारत को अपने ई कचरे का डंपिंग ग्राउंड बना रहे हैं। जाहिर है सरकार को शासन और नीति दोनों में ही बदलाव लाने की जरूरत है। इससे इतर आमजन को भी चाहिए कि कचरे से निपटने के लिए थ्री आर जैसी संकल्पना को अपनाएं। इसके तहत रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकलिंग जैसी विधि अपनाई जा सकती है। हमारे देश में बहुत कम ऐसी कंपनियां हैं जो ई कचरे का निपटान आधुनिक तकनीक से करती हैं। इसलिए अपने बेकार उपकरण कबाड़ी को न देकर इन कंपनियों को ही देने का प्रयास किया जाना चाहिए। बहरहाल सरकार को समझना होगा कि जानलेवा कचरे से पैदा होने वाली बीमारियों से गैर जरूरी खर्चे बढ़ते हैं। ये खर्चे कहीं न कहीं देश की अर्थव्यवस्था को कमजोर करते हैं। यह कमजोरी देश के विकास में रुकावट तो है ही, नागरिकों की जीवन गुणवत्ता को भी निम्न स्तर पर ले जाती हैं। जाहिर है किसी ठोस योजना के साथ इसके निपटारे की पहल की जरूरत है। आइए नोट करें आज का सवाल। सवाल है, एक ओर जहां डिजिटल India के कारण बढ़ते डिजिटाइजेशन ने ई कचरे की समस्या को बढ़ाया है, वहीं दूसरी तरफ प्लास्टिक कचरा स्वच्छ भारत अभियान और स्मार्ट सिटी जैसे प्रोजेक्ट के लिए चुनौती बन रहा है। इसी संदर्भ में योजनाओं को सफल बनाने में सरकार के समक्ष चुनौतियों का मूल्यांकन कीजिए।